Hello students, welcome to my class. Today we will do the remaining sums of exercise 5.2. Here see the figure. There are the two lines in horizontal and two lines in vertical way. P and Q are parallel lines, L and M also parallel. ठीक है, यहाँ पर आपको एक्स वाई जेड की जो है वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको सिर्फ ये एंगल दे रखा है 72 डिग्री। तो बेटा देखो ये 72 डिग्री किसी भी एंगल से ये एक्स वाई जेड के इक्वल नहीं आ रहा, कोई रिलेशन नहीं बन रहा 72 का एक्स वाई जेड से। तो मैंने क्या किया, 72 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल ले लिया 1। अगर एल और एम दो लाइंस पैरेलल हैं। Hello students, welcome to my class. Today we will do the remaining sums of exercise 5.2. Here see the figure. There are the two lines in horizontal and two lines in vertical way. P and Q are parallel lines, L and M also parallel. ठीक है, यहाँ पर आपको एक्स वाई जेड की जो है वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको सिर्फ ये एंगल दे रखा है 72 डिग्री। तो बेटा देखो ये 72 डिग्री किसी भी एंगल से ये एक्स वाई जेड के इक्वल नहीं आ रहा, कोई रिलेशन नहीं बन रहा 72 का एक्स वाई जेड से। तो मैंने क्या किया, 72 का कोरस्पॉन्डिंग एंगल ले लिया 1। अगर एल और एम दो लाइंस पैरेलल हैं, बेटा फिगर को इस साइड से देखिए, ठीक है, मैंने नोटबुक को थोड़ा सा घुमा लिया और फिगर यहाँ से देखिए। अब एल और एम पैरेलल हैं और 72 और 1 एंगल ये कौन से हो गए, कोरस्पॉन्डिंग Angles हो गए। ठीक है, दोनों एक साइड वाले और ऊपर की तरफ है, दोनों कोरस्पॉन्डिंग Angles हो गए। तो 1 इज इक्वल टू कितने के आ गया, 72 डिग्री। तो ये वाला एंगल आपका 72 डिग्री हो गया। Let's see the solution. If L parallel to M then angle 1 is equal to 72 degree corresponding angles. ठीक है, 1 प्लस एक्स जो है लीनियर पेयर है तो उनका सम 180 हो गया और आपकी एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो गई। ठीक है, अब हम लेते हैं P and Q parallel lines. अगर पी और क्यू पैरेलल लाइंस हैं, ठीक है, तो आपका यहाँ पर x plus Y is equal to 180 degree. अगर पी क्यू पैरेलल लाइंस है, ट्रांसवर्सल आपकी एम है लाइन यहाँ पर, तो एक्स और वाई एक तरफ वाले अंदर कोण हो गए जिनको हम को इंटीरियर Angles कहते हैं और इनका सम 180 होता है। तो एक्स की वैल्यू आप फाइंड आउट कर चुके हैं, आप पुट कर दोगे 108 और वाई की वैल्यू यहाँ से जो है सॉल्व कर लोगे। अगेन एल और एम पैरेलल, अब एल और एम पैरेलल ले लेते हैं और ये ट्रांसवर्स ले ली हमने क्यू लाइन। ठीक है, तो वाई प्लस जेड जो हो, हो गए इनका सम हो गया 180, क्योंकि ये एक तरफ वाले अंदरले Angles हो गए जिनको हम कोरस्पॉन्ड को इंटीरियर्स Angles बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इनका सम 180 करके आप जेड की वैल्यू फाइंड आउट कर लोगे। Let's see the seventh question. यहाँ पर आपको एक डायग्राम दे रखी है, M N line Q R के पैरेलल दे रखी है और यहाँ पर ट्रांसवर्सल दो आ गई, एक बारी पी क्यू एक पी आर। पहले हम पी आर ट्रांसवर्सल लेंगे, इस लाइन को अभी फॉरगेट कर दो बेटा कि ये लाइन नहीं है। ठीक है, only P R transversal line है। तो आपका ये पूरा एंगल जो पी के इस साइड है, ठीक है, एक्स और थर्टी को मिला के जो पूरा एंगल बन रहा है दोनों को प्लस करके is equal to one fifteen के इक्वल हो गए। ये कौन से हो गए? ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया ए आई ए, ठीक है। और यहाँ पर x plus thirty is equal to one fifteen angle, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट हो जाएगी। अब एम एन पैरेलल जो है क्यू आर है, और अब आपने ली है पी क्यू ट्रांसवर्सल, ठीक है। पहले मैंने पी आर ट्रांसवर्सल ली थी, अब पी क्यू ट्रांसवर्सल ली है, तो एक्स और वाई फिर अल्टरनेटिव Angles आ गई, ठीक है। ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल आ गए तो दोनों आपस में इक्वल होंगे। एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर चुके एटी फाइव, तो वाई की वैल्यू भी क्या आ गई, एटी फाइव आ गई। Let's see the eighth question. Eighth question में क्या है कि to prove P Q parallel to R S, आपको पी क्यू जो है आर एस के पैरेलल प्रूफ करनी है। ये लाइन देख रहे हो, P Q and R S, आपको ये पैरेलल प्रूफ करनी है, ठीक है। पैरेलल प्रूफ करने के लिए हम ऑल्टरनेटिव Angles या कोरस्पॉन्डिंग कोई भी पेयर है उसको इक्वल कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बेटा सिक्सटी फाइव डिग्री, ठीक है, और ये वाला एंगल जिसको मैंने पी आर एस राइट किया है, this one जो सेंटर में है, और प्लस सेवेंटी, तीनों एक लाइन पे बने हुए हैं, तीनों का सम क्या लेंगे, वन एट्टी लेंगे। क्लियर। सिक्सटी फाइव और सेवेंटी को हम प्लस कर लेंगे, वन थर्टी फाइव आ गया। पी आर एस को एज it is लिख लिया, वन एट्टी को भी हमने ऐसे ही लिख लिया, ठीक है। वन थर्टी फाइव उधर जाके माइनस हो जाएगा, आपके पास पी आर एस की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी फाइव। आपके पास ये सेंटर वाला एंगल कितना आ गया, फोर्टी फाइव डिग्री आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए बेटा कि आपका जो Angles है यहाँ पर P is equal to कितना है, forty five, P is equal to forty five angle है, और पी आर एस भी कितना आ गया आपका, पी आर एस एंगल वो कितना आ गया आपका, फोर्टी फाइव डिग्री आ गया। दोनों Angles इक्वल हो गए। तो ध्यान से देखिए पी क्यू लाइन्स और आर एस लाइन्स, ठीक है, और ये ट्रांसवर्सल है पी आर, ठीक है। तो फोर्टी फाइव डिग्री और ये भी फोर्टी फाइव डिग्री हो गई, ये ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल हो गए जो आपके पास इक्वल आ गई, ठीक है। अगर ऑल्टरनेटिव इंटीरियर एंगल इक्वल आ गए तो पी क्यू पैरेलल किसकी होगी, आर एस की होगी। क्लियर। यहाँ देखिए बेटा आपको एट्टी, सिक्सटी फाइव, हंड्रेड ये Angles गिवन है, ठीक है, और पी क्यू आपको जो है पैरेलल प्रूफ करनी है कि पैरेलल है ये लाइंस, जो एम और एल लाइंस है ये पैरेलल नहीं है। तो मैंने क्या लिया, एट्टी के साथ वाले एंगल को टू और वन सपोज कर लिए, ठीक है। तो हमने क्या लिया, angle one is equal to angle eighty, vertically opposite angles हैं तो एट्टी के आगे वन और टू प्लस एट्टी जो है लीनियर पेयर बन रहे हैं, तो एंगल टू भी आप दोनों को सम करके वन एट्टी के इक्वल रख के एंगल टू की वैल्यू आप फाइंड आउट कर लोगे, ठीक है। अब जो वन और हंड्रेड हैं, ठीक है, आप इनका सम करके देखो, ठीक है, इनका सम करोगे तो आपका क्या आएगा, वन की वैल्यू एट्टी है, हंड्रेड आपको दिए हुए वो एंगल वन एट्टी आ गया, इन दोनों Angles का प्लस आपके पास वन एट्टी आ गया। ये दोनों कौन से Angles है, कॉन्टीरियर। अगर इनका सम वन एट्टी आ गया तो आपके पास जो पी और क्यू लाइन है वो क्या होगी, आपस में पैरेलल होगी। क्लियर। इसी तरीके से आपने अब इस साइड में लेना है, ठीक है, ये वाला लाइन को चेक करना है, ठीक है। तो मैंने क्या किया यहाँ पर, और यहाँ देखिए एम और एल को पैरेलल शो करना है तो हमने वन और सिक्सटी फाइव का सम करके देखा, ठीक है। वन आपके पास एंगल कितना था, आपके पास आया वन, वन की वैल्यू एट्टी आई है, ठीक है। तो वन एट्टी है प्लस सिक्सटी फाइव करोगे, दोनों का सम करोगे तो आपके पास वन एट्टी आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया वन एट्टी। It means जो को इंटीरियर एंगल नहीं है। अगर ये को इंटीरियर एंगल नहीं बने आपके तो एम और एल आपस में पैरेलल नहीं है, ठीक है। टेन के टेन जो सम्स है मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दी बेटा, और मैं आपको इनके सोल्यूशंस जो है सेंड कर दूँगी, ठीक है। नोटबुक पे उतारने के साथ साथ आप इनकी प्रैक्टिस जरूर करना। Thank you.